करही के समीपस्त ग्राम रमजानपुरा इस्तित तालाब पर बहुत दिनों से एक मगरमच के होने की सुचना मिल रही थी मगर वन विभाग द्वारा काफी खोजबिन करने के बाद भी उस मगरमच को पकड़ने में सफलता हाथ नहीं लगी थी इसी थरह की खबरे समीपस्त ग्राम मंदोरी इस्तित तालाब एवं चनगून इस्तित तालाब पर भी मिल रही थी कि वहाँ भी कुछ लोगों ने मगरमच को देखा है वहाँ भी वन विभाग द्वारा खोजबिन की गई मगर हाथ खाली ही रहे अभी तक एक बार फिर से रमजान पूरा तालाब पर वन विभाग द्वारा मगरमच को पकड़ने की कारवाई की गई और अंततह वन विभाग की टीम सफल हुई आप देखना यह है कि इस तालाब में मगरमच आया कहां से और तालाब में और भी मगरमच या उनके बच्चे तो नहीं हैं इन प्रशनों का समाधान वन विभाग को करना होगा क्योंकि रमजान पूरा तालाब एवं अन्य जितने भी तालाब है उनमें पशों को पानी पिलाने से लेकर खेतों में पानी देने के लिए तालाबों का उप्योग होता है इस तरह आगे सुरक्षा द्रश्टी से वन विभाग को दोनों तीनों तालाबों पर सर्च अभियान चला कर और कोई मगरमच हो तो उसे पकड़ने की कारवाई की जाने चाहिए महिश्वर से विशाल अंबेकर की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें